आज vastu पर चर्चा करेंगे। यदि आयुर्वेद कायाकल्प करता है, योगा मन कल्प करता है, तो वास्तुशास्त्र भाग्यकल्प करता है। भाग्यकल्प का आधार होता है आकार, स्वभाव, गुण और काल। Form, virtue, nature and time, ये चार स्तंभ भाग्यकल्प के होते हैं और ये संभव है वास्तुशास्त्र में। वास्तविक अस्तित्व यानी vastu तथा उसका प्रकृति के साथ समन्वय, इसे वास्तुशास्त्र कहेंगे। स्थान के स्पंदन, लहर, ध्वनि, प्रकाश को बदलना तथा व्यक्ति के अनुसार लयबद्ध करना vastu है। वैदिक विज्ञान में vastu, योग, ज्योतिष, संगीत और आयुर्वेद, ये पांच दिव्य विषय व्यक्ति के भाग्य, स्वास्थ्य, कर्म, इंद्रिय और काया को कल्प कर देते हैं। इनका आधार हमारे जीवन में ऊर्जा, वसुधा, पराक्रम, आपसी संबंध, कर्म, धर्म, आनंद में महसूस कराना है। vastu करने के भी तीन आधार हैं। जैसे शरीर में एक्यूपंक्चर करते हैं। एक्यूपंक्चर क्या होता है कि नीडल्स प्रिक करती हैं शरीर में और दबाव को रिलीज़ करती हैं। एक्यूप्रेशर हम ऊपर से दबाव डालते हैं, प्रेस करते हैं और उसको रिलीज़ करते हैं प्रेशर को। और बॉडी मसाज थोड़ी देर के लिए हमें बहुत ही आनंदित करता है और आराम देता है। ऐसे ही हम अपने स्थान का भी vastu करते हैं। एक्यूपंक्चर यानी जगह पर दबाव कम करने के लिए समतल ज़मीन के नीचे कुछ पॉजिटिव लगाना, जिससे वहाँ से रेडिएशन पॉजिटिव आए। एक्यूप्रेशर यानी घर में कुछ पॉजिटिव वस्तुओं एवं दिशा के अनुसार कुछ लगाना, परिवर्तन करना। और मसाज जैसे धुआं, हवन, ध्वनि का उपयोग करना, जो थोड़े समय रहता है, हमें इसको कंटिन्यू करना है। अगर हम इसे रोकेंगे तो फिर बीच में कभी नकारात्मक ऊर्जा आ सकती है। तो इन सबको हमको सिंक्रोनाइज करना है। पंच महाभूत उपचार, ये सब सिंक्रोनाइज करना है और उस जगह की काया कल्प करनी है जिससे उसमें रहने वाले व्यक्ति का भाग्य उदय हो।
कहा भी गया है, क्षिति जल पावक गगन समीरा, पंचतत्व रचित अधम शरीरा। तो पंचतत्व का भी घर में सही उपयोग होना चाहिए। इनकी गड़बड़ गड़बड़ी में भी घर ध्वस्त हो जाता है। जैसे जहाँ गगन आकाश की आवश्यकता है, खुलापन होना चाहिए। अगर वहाँ पे आप कोई ठोस आकार बना देंगे तो कैसा असर होगा? जहाँ जल होना चाहिए वहाँ अग्नि रख देंगे, या पृथ्वी है वहाँ जल रख देंगे, तो कैसा असर होगा? जहाँ पे हवा है वहाँ अग्नि कर देंगे। तो इस पर विचार अवश्य करिए, जिससे आपके पूरे परिवार को लाभ मिले। और अपने घर में जो पुरानी वस्तुएँ जो छुपा छुपा के रखते हैं, उन सबको निकाल दीजिए। आप देखेंगे कि बहुत आराम मिलेगा। ये बहुत दबाव डालते हैं, इनसे हमें बहुत मोह होता है। हम जो हम वस्तुएँ यूज़ नहीं करते, हम उन्हें खूब रख लेते हैं और सालों यूज़ नहीं होती हैं, वो रखी रहती हैं। तो ऐसा मत करिए और स्वस्थ रहें, मस्त रहें। धन्यवाद।